Chocolate Mommy से मैं सीमा धाभाई आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको गंगा दशमी व्रत की कथा कहानी सुनाने जा रही हूँ। 12 June बुधवार को गंगा दशमी का व्रत आएगा और इसमें कौन सी कथा कही जाती है वो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। एक बार की बात है, महाराज सगर ने एक यज्ञ किया। इस यज्ञ की रक्षा का भार उन्होंने अपने पोते अंशुमान को संभला दिया। इंद्र ने सगर के यज्ञ के अश्व का अपहरण कर लिया। अंशुमान ने सगर की साठ हजार प्रजा लेकर अश्व को खोजना शुरू किया। सारा भूमंडल खोजा, लेकिन अश्व का कहीं पता नहीं चला। तब अश्व को खोजने के लिए पाताल लोक में पृथ्वी को खोदा गया। खुदाई करते समय उन्होंने देखा भगवान महर्षि कपिल तपस्या कर रहे हैं और उन्हीं के पास महाराज सगर का यज्ञीय अश्व घास चल रहा था। तभी प्रजा उन्हें चोर चोर कहकर चिल्लाने लगी। इस शोर शराबे से महर्षि कपिल की समाधि टूट गई। जो ही महर्षि कपिल ने अपने आग्नेय नेत्र खोले, तभी सारी प्रजा जलकर भस्म हो गई। इन मृत लोगों के उद्धार के लिए महाराज दिलीप के पुत्र भगीरथ ने कठोर तपस्या की। भगीरथ की तपस्या से ब्रह्मा जी बहुत खुश हुए और वर मांगने को कहा। भगीरथ ने Ganga की मांग की। तब ब्रह्मा जी ने भगीरथ से कहा कि गंगा जी के भार और वेग को भगवान शंकर ही संभाल सकते हैं। तब भगीरथ की कठोर तपस्या से शिवजी ने अनुग्रह स्वीकार कर लिया। तब ब्रह्मा जी ने कमंडल से गंगा जी को छोड़ा तो शिव जी ने Ganga की धारा को अपनी जटाओं में बांध लिया, जिसकी वजह से गंगा जी को बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिला। जिस वजह से भगीरथ ने फिर कठोर तप किया और भगवान शिव से Ganga की धारा को मुक्त करने का वरदान मांग लिया, जिससे माँ गंगा जी हिमालय की घाटियों में कल कल कर बह रही है। तो यह वह कथा है और सत्य कथा है। ये आज मैंने आपको गंगा दशमी की कथा सुनाई है। अगर आप व्रत करते हैं तो कथा भी जरूर सुननी चाहिए, इससे व्रत का पूरा फल मिलता है। आज मैंने आपको गंगा दशमी की कहानी सुनाई। अगर आपको ये कथा, ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा धाभाई, धन्यवाद।